दिल्ली के कांजावला में हुई दर्दना घटना को लेकर लोगों में काफी आक्रोश है या घटना रविवार की सुभकी है 23 वर्षिय युवदी को कार से घसीटते के कारण उसकी मौत हो गई इससे गुस्ताय लोगों ने सोंबार को सुल्तानपुरी थाने का घिराथ किया और पुलिस पर लापरवाही का आरोप लगाया इस दौरान सुल्तान पूरी थाने के बाहर अपनी कार से पहुँची मंगोल पूरी से आमादी पार्टी की विधायक राखी बिल्ला को भी लोगों के विरोध का सामदा करना पड़ा है सोशल मीडिया पर इसका वीडियो खुब वाइरल हो रहा है विरोध करने वाले में बड़ी संख्या में महिलाई दिखी आप वाइरल वीडियो को देख सकते हैं कि राखी बिल्ला के गारी से पहुचते ही वहां मौजूद लोगों ने उसे घेड लिया वे आप विधायक को देखते ही उस पर जोर जोर से चिलाने लगे और उन्हें वहां से भगा दिया रिपोटर्स की मताबिक लोगों ने आप विधायक पर इस मामले पर राजुरीती करने का आरोप लगाया है वहीं राकी मिल्ला का कहना है कि लोगों ने उनकी गाड़ी को पुलिस की गाड़ी समझ कर घेरा और उसका विरोध किया राकी ने कहा कि पुलिस प्रशासन का लचर रवया है लोगों का गुस्सा मुझ पर या फिर मेरी गारी पर उत्रे मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता लोगों को लगा कि पुलिस की गारी है मुझे फर्द केवल इस बात का पढ़ता है कि हमारी गुडिया को नय मिलना चाहिए उन दरिंदों को फांसी के सजा मिलनी चाहिए